कराघात तथा कर भार, Impact and incidence of taxation for class BA second year. आज हम करों के बारे में पढ़ेंगे कि करों के हमारे जीवन पर क्या Impact पड़ते हैं और करों का भार कौन लोग उठाते हैं जिसके द्वारा सरकार को आय प्राप्त होती है। एक व्यक्ति पर सरकार द्वारा द्वारा लगाया गया कर करदाता पर एक भार छोड़ देता है। संबंधित व्यक्ति को सरकार को कर अवश्य ही देना पड़ता है जिस पर वो लगाया गया है, परंतु कर का भार वह व्यक्ति ही सहन कर सकता है जिस पर वह कर लगा है, अथवा इसके भार को दूसरों पर डाला जा सकता है। परंतु इसका अभिप्राय यह है कि कर का भार सदा उस व्यक्ति पर नहीं पड़ता जिससे वह एकत्रित किया जाता है। इसको हम एक उदाहरण के द्वारा भी स्पष्ट कर सकते हैं। मान लीजिए आपने एक स्कूटर खरीदा। इस स्कूटर की कुल कीमत में उत्पादन कर तथा बिक्री कर भी शामिल हैं। सरकार इन करों को स्कूटर विक्रेता से वसूल करती है, परंतु स्कूटर विक्रेता इन करों का भार स्वयं नहीं उठाता। वह इन करों को भार क्रेताओं पर शिफ्ट कर देता है। अर्थात कुछ कर जैसे sale tax, excise duty, GST आदि ऐसे कर होते हैं जिनका भुगतान सरकार को एक व्यक्ति करता है, परंतु उसका अंतिम भार दूसरा व्यक्ति उठाता है। इनका दूसरे व्यक्तियों पर शिफ्टिंग करना संभव नहीं होता। कुछ टैक्स ऐसे भी होते हैं जैसे इनकम टैक्स, आयकर, जिनका भुगतान उस व्यक्ति को करना पड़ता है जिस पर वो लगाया गया है और उसका भार भी उसी व्यक्ति को ही उठाना पड़ता है। इस प्रकार से ऐसे करों का शिफ्ट करना संभव नहीं होता। प्रत्येक कर के संबंधित तीन मुख्य समस्याएं हैं: कराघात, Impact, करापात या करभार, इंसिडेंस, और कर विवर्तन, शिफ्टिंग ऑफ टैक्सेस। आज हम इन तीनों में से पहली समस्या के बारे में अध्ययन करेंगे, कराघात, Impact ऑफ टैक्सेशन।
कर का तुरंत भार किसी व्यक्ति पर पड़ता है, अर्थात सरकार कर की रकम कौन से व्यक्ति से वसूल करती है, इस समस्या को अर्थशास्त्र में कराधा कराघात की समस्या कहा जाता है या Impact ऑफ टैक्सेशन कहा जाता है। कराघात उस व्यक्ति पर होता है जिससे सरकार कर इकट्ठा करती है, अर्थात जो सर्वप्रथम कर का भुगतान करता है। प्रोफेसर सेलिगमैन के अनुसार जिस व्यक्ति को कर का तुरंत भुगतान करना पड़ता है उस पर कराघात होता है या Impact होता है। उदाहरण के लिए आयात कर, इंपोर्ट ड्यूटी, सरकार को आयात करता देगा। उत्पादन कर उस व्यक्ति को देना पड़ता है जो उस वस्तु का उत्पादन करता है। आयातकर्ता तथा उत्पादक दोनों ही आयात कर तथा उत्पादन कर दूसरे व्यक्तियों से वसूल कर सकते हैं। करापात तथा कराघात का अंतर एक उदाहरण के द्वारा स्पष्ट किया जा सकता है। मान लीजिए यदि हम बाजार से एक बिजली का पंखा खरीदते हैं तो उसके ऊपर हमें जीएसटी देना पड़ता है। यह बिक्री कर या जीएसटी दुकानदार को दिया जाएगा। दुकानदार इस कर को सरकार को देगा। अर्थशास्त्र की शब्दावली में हम कहें तो यह कहा जा सकता है कि जीएसटी का करापात या इंसिडेंस ऑफ टैक्सेस ग्राहक पर पड़ेगा, परंतु इसका कराघात या Impact दुकानदार पर पड़ेगा। यदि सरकार किसी व्यक्ति पर आयकर लगाती है तो आय का कर भार उसी व्यक्ति को उठाना पड़ता है जिस पर वो लगाया गया है। वह उस कर को दूसरों पर शिफ्ट नहीं कर सकता। इस प्रकार करापात और कराघात एक ही व्यक्ति पर पड़ेंगे, Impact भी उसी पर होगा, इंसिडेंस भी उसी पर होगा। यहाँ पर स्पष्ट करना आवश्यक है कि कुछ करों के कराघात दूसरे व्यक्तियों पर पूरी तरह तथा कुछ सीमा तक शिफ्ट किए जा सकते हैं तथा कुछ करों के कराघात को दूसरे व्यक्तियों पर शिफ्ट करना संभव नहीं होता। कराघात का वस्तुओं की कीमत पर प्रभाव पड़ता है। यदि कराघात का टालना संभव है तो कर लगाने पर या कर की दर बढ़ाने पर वस्तु की कीमत भी बढ़ जाएगी।
करापात या कर का भार, इंसिडेंस ऑफ टैक्सेशन। कर का अंतिम भार कौन से व्यक्ति पर पड़ता है, अर्थात अंतिम रूप से कर का भुगतान कौन से व्यक्ति को करना पड़ेगा, इस समस्या को हम करापात या कर के भार की समस्या या Impact ऑफ टैक्सेशन कहते हैं। अन्य शब्दों में कर के अंतिम भुगतान अथवा मौद्रिक भार को करापात कहते हैं। करापात उस व्यक्ति पर होता है जो उसे आगे शिफ्ट नहीं कर सकता। अर्थशास्त्रियों के अनुसार जिस व्यक्ति को कर का अंतिम मौद्रिक भुगतान करना पड़ता है उस पर करापात होता है। जैसे मान लीजिए सरकार ने कपड़े पर उत्पादन कर लगाया, सरकार इस कर को कपड़े के उत्पादक से वसूल कर लेती है, परंतु कपड़े का उत्पादक इसको थोक दुकानदार से वसूल कर लेता है और थोक दुकानदार इस कर को रिटेलर दुकानदार से वसूल करता है, परंतु रिटेलर दुकानदार इस कर को उपभोक्ता से वसूल कर लेता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि उत्पादन कर उत्पादन कर का करापात उपभोक्ता पर पड़ा है। प्रोफेसर सेलिगमैन के अनुसार अंतिम करदाता के ऊपर पड़ने वाले कर के बोझ को करापात कहा जाता है। इसी प्रकार प्रोफेसर डाल्टन के अनुसार सरकार जो भी धन कर के रूप में प्राप्त करती है उसका किसी न किसी पर प्रत्यक्ष रूप से भार पड़ता है, उसे करापात कहा जाता है। डाल्टन के अनुसार कर लगाने से प्रत्येक व्यक्ति पर दो प्रकार से भार पड़ सकता है। नंबर एक मौद्रिक भार, मॉनेटरी बर्डन। नंबर दो वास्तविक भार, रियल बर्डन। मौद्रिक भार से अभिप्राय उस रकम से है जो सरकार द्वारा कर के रूप में एकत्रित की जाती है। इसके विपरीत वास्तविक भार से अभिप्राय उस त्याग से है जो करदाता को कर लगाने के फलस्वरूप अपने आर्थिक कल्याण में कमी के रूप में करना पड़ता है। करापात से अभिप्राय उस अवस्था से है जिससे ज्ञात होता है कि अंतिम कर का भार किस व्यक्ति द्वारा उठाया जाएगा। 1940 में अर्थशास्त्री श्रीमती हिक्स ने कर भार संबंधी निम्नलिखित दो धारणाएँ प्रस्तुत की थी। नंबर एक, औपचारिक कर भार, फॉर्मल इंसिडेंस। नंबर दो, प्रभावी कर भार, इफेक्टिव इंसिडेंस।
औपचारिक कर भार, फॉर्मल इंसिडेंस। श्रीमती हिक्स के अनुसार औपचारिक कर भार से अभिप्राय कर का मौद्रिक भार या मौद्रिक कर का भार। औपचारिक कर भार लोगों की आय का वह भाग है जिसका सरकार को भुगतान किया जाता है। इसका प्रयोग सरकार द्वारा सामूहिक वस्तुएं प्रदान करने के लिए किया जाता है। करदाता को इनका कोई प्रत्यक्ष लाभ नहीं होता। औपचारिक कर भार की गणना एक वित्तीय वर्ष के दौरान आय प्राप्तकर्ताओं के विभिन्न समूहों में वास्तविक कर भार के वितरण के द्वारा की जाती है। किसी कर का औपचारिक कर भार उसकी कुल रकम के बराबर होता है जो कर लगाने के फलस्वरूप सरकार को प्राप्त होती है। प्रभावी कर भार, इफेक्टिव इंसिडेंस। प्रभावी कर भार से अभिप्राय अर्थव्यवस्था पर करों के फलस्वरूप पड़ने वाले प्रभावों से है। इसके अंतर्गत किसी अर्थव्यवस्था की कर प्रणाली के लाभ और हानियों को शामिल किया जाता है। प्रभावी कर भार की गणना करना संभव नहीं होता। इसका केवल करों से पहले तथा करों के बाद की स्थिति के अंतर के द्वारा अनुमान लगाया जा सकता है। धन्यवाद। ओहो।